हेलो फ्रेंड वेलकम टू माय चैनल आज मैं आपके साथ बनाऊंगी ब्रेड रोल बनाना जो बहुत ही युनिक तरिके से बनाने के लिए आप भी एक वाई से जब ट्राइ कीजिएगा और जिरूर बनाएगा इस बार इसके मौसम में कुछ चटपटा खाने का मन लो तो आप लिए था इसको मैस कर लेंगे हो कि आ अलू को बढ़िया से में मैस कर लिया है अब क्या करेंगे गैस पर ऐगाई के दो मिनट गरम हो ले देंगे कराई गरम हो चुका है एक चमाचिस में हम तेल डालेंगे कि तेल गरम हो चुका रहा है आदा चमट में यहाँ जीरा डालेंगे जीरा को दुन चटक नहीं देँगे तो घ्रा बढ़िया से भून गया है और दो से तिनम हरीपेश डालेंगे इसे भी भून गया है मिर्ज को भून लिया है, अब एक ट्माइच डालेंगे बबारीच्छी में कट लिया था और इसे भी भून लिया तो प्यास सॉफ्ट हो चुका है अब इसमें हम कुछ मसाला दालेंगे सबसे पहले अदा चमच खंदी पाउडर डालेंगे अदा चमच जीरा पाउडर अदा चमच जन्या पाउडर थोड़ा सा लाम निई पाउडर रिख्या जाल बोड़ा सा मशाला मारा तयार हो ग्याव घ्राणार रखे देंगे तक कण भीक्संटर करदा है ब्रेट को ले लेंगे तो चापुषी साहत है से चारो तरब काटके निकाल लेंगे और इसे हम थोड़ा सा बेल लेंगे इसको हमने बेल लिया है अब यहां भी हम पिजा सॉस लगा लेंगे आप चाहे तो यहां ट्रमेटो कैशप लगा सकती है ग्रीन चटनी भी जो आलू कमासल हमने तयार किया था उसको हम से थारा फैला देंगे आलू कमसालक हमने बढ़िया से इस पर फैला दिया है अब इस पर हम खड़ा सा पने डालेंगे आप चाहे तो चीज भी इस पर लगा सकते हैं अब रेट को हम इस तरह गुल गुल भुम आके इसी तरह से सारे रल को हम बनाके तयार कर लेंगे सारे ब्रेट रोल को देखें हमने तयार कर लिया है अब आई इसे हम फ्राइ करते हैं ब्रेट रोल को फ्राइक करने के लिए देखें हमने गैस पर पैन चणा दिया है और गरम हो चुका है ब्रेट रोल बनके तयार हो गया है बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाता है ब्रेट रोल आप भी एक बार जरूरी से ट्राइक कीजिएगा मिल्ट आपसे अगले वीडियो में लाइ रस्पीके साथ